नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jssc CGL परीक्षा की जांच शुरू, कमेटी ने शिकायतकर्ताओं को दोबारा बुलाया। राज्यपाल की ओर से jssc CGL परीक्षा की जांच के आदेश दिए जाने के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने कमेटी का गठन कर अनियमितता की जांच शुरू कर दी है। जेएसएससी की ओर से आरोपों की जांच के लिए आयोग के सचिव सुधीर कुमार गुप्ता की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है, जिसमें आयोग की संयुक्त सचिव मधुमिता कुमारी तथा उप सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार लाल सदस्य बनाए गए हैं। बता दें, कमेटी एक सप्ताह में जांच रिपोर्ट देगी। कमेटी ने अपना काम शुरू करते हुए छह शिकायतकर्ताओं को 30 सितंबर को आयोग कार्यालय में बुलाया है। इनमें दो कोचिंग संचालक तथा चार अभ्यर्थी शामिल हैं। राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने अभ्यर्थियों द्वारा की गई शिकायत की जांच को लेकर गुरुवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren तथा आयोग को पत्र लिखकर मामले की जांच करने को कहा था। वहीं कई अभ्यर्थियों ने भी गुरुवार को आयोग के सचिव से मिलकर गड़बड़ी की जानकारी दी थी। उन्होंने गड़बड़ियों के कुछ साक्ष्य भी सौंपे थे। इससे पहले आयोग के अध्यक्ष प्रशांत कुमार ने अभ्यर्थियों द्वारा साक्ष्य सौंपने पर जांच की बात कही थी। आयोग ने इन छह शिकायतकर्ताओं को पत्र भेजकर कहा है कि उनके द्वारा उपलब्ध कराए गए पेन ड्राइव एवं सीडी का मूल स्रोत नहीं बताया गया है। सीएम हेमंत ने कहा, परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप झूठा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में गड़बड़ी के झूठे आरोप लगाकर कुछ लोग राज्य सरकार को बदनाम करने की कोशिश में जुटे हैं। रोज इसमें मीडिया ट्रायल हो रहा है। उनका इशारा विपक्ष की ओर था। उन्होंने कहा है कि वास्तविकता का उन्हें अता पता नहीं है और झूठे आरोप लगाने में लगे हैं। राज्य में न केवल सभी नियुक्तियों बल्कि नियुक्ति के बाद पदस्थापन में भी पूरी तरह निष्पक्षता और पारदर्शिता बरती जा रही है। नियुक्ति पत्र के साथ ही पदस्थापन का भी पत्र मिल रहा है। लॉटरी के माध्यम से नवनियुक्त अधिकारी और कर्मचारी स्वयं पदस्थापन स्थल तय कर रहे हैं। मुख्यमंत्री शुक्रवार को रांची के डोरंडा स्थित जैप वन के शौर्य सभागार में आयोजित नियुक्ति पत्र वितरण समारोह को संबोधित कर रहे थे। इस अवसर पर उन्होंने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से विभागों में विभिन्न पदों के लिए नियुक्त पाँच सौ सत्ताईस अभ्यर्थी। Jharkhand के उन्नीस जिलों में वर्षा की चेतावनी। Jharkhand के अधिकतर हिस्सों में मानसून की वर्षा जारी है। शुक्रवार को भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने छह येलो अलर्ट जारी करके उन्नीस जिलों में वर्षा की चेतावनी दी है। मौसम विभाग ने एक के बाद एक छह अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि राज्य के डेढ़ दर्जन जिलों में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होगी। वर्षा के साथ वज्रपात होने की भी संभावना है, इसलिए लोगों को सावधान और सतर्क हो जाने की जरूरत है। मौसम विभाग ने पहले येलो अलर्ट जारी करके Jharkhand के गुमला, लातेहार, लोहरदगा और सिमडेगा जिले में गरज के साथ हल्के से मध्य दर्जे के वज्रपात और वर्षा का अलर्ट जारी किया है। वहीं दूसरे अलर्ट में कहा है कि पूर्वी सिंहभूम, गढ़वा और पलामू में कहीं-कहीं वर्षा के साथ वज्रपात हो सकता है। तीसरे चेतावनी में छह जिले के नाम भी शामिल है। उसमें कहा गया है कि गुमला, खूंटी, लोहरदगा और रांची, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा जिले में कुछ ही घंटों में गरज के साथ बारिश होगी।
दुर्गा पूजा में डीजे बजाने पर पूर्ण प्रतिबंध, मुख्य सचिव का निर्देश। दुर्गा पूजा से पहले Jharkhand के मुख्य सचिव ने शुक्रवार को राजधानी रांची में एक अहम बैठक की है। इसमें पुलिस के आला अधिकारी भी शामिल हुए। मुख्य सचिव एल खियागते ने पुलिस पदाधिकारियों को इस बैठक में जरूरी निर्देश दिए हैं और कहा है कि थाना स्तर पर शांति समिति की बैठक करें, समाज के प्रबुद्ध व्यक्तियों को अपने साथ जोड़े और विधि व्यवस्था बनाए रखने में उनकी मदद ले। पुलिस महानिरीक्षक, पुलिस उप महानिरीक्षक, सभी प्रमंडलों के आयुक्त, सभी जिलों के उपायुक्त और पुलिस अधीक्षकों के साथ मुख्य सचिव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की है। मुख्य सचिव ने सभी जिलों के उपायुक्तों एवं पुलिस अधीक्षकों से कहा है कि दुर्गा पूजा आपसी भाईचारे एवं सद्भावनापूर्ण माहौल में संपन्न हो, इसके लिए अभी से ही जरूरी तैयारियां शुरू कर दे। डीजे पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने का भी आदेश मुख्य सचिव ने दिया है। सीएम हेमंत ने 527 अभ्यर्थियों को बांटा नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने शुक्रवार को राजधानी के जयपवन के शौर्य सभागार में जेएसएससी द्वारा अनुशंसित 527 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा है। इस अवसर पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा में सफल और अनुशंसित 527 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र प्रदान किया गया। इसमें 120 पीजीटी और टीजीटी के शिक्षक, वहीं 200 सहायक शिक्षक एवं छप्पन प्रयोगशाला सहायक के अलावा पेयजल एवं स्वच्छता विभाग में सैंतालीस, पथ निर्माण विभाग में 25, जल संसाधन विभाग में उनचास, नगर विकास एवं आवास विभाग में 28, वित्त वाणिज्य कर एवं खाद्य आपूर्ति विभाग में एक एक और रिम्स में तीन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिला है। अपने संबोधन में सीएम ने कहा है कि अभी एक एग्जाम हुआ है जेएसएससी का, उसमें मीडिया ट्रायल चल रहा है, वास्तविकता का अता पता नहीं है। खबरों में मीडिया में सरकार को कितना कालिख पोत सके लोग लगे हुए हैं। Jharkhand की मिड डे मील रसोईया की मानदेय में एक हजार की वृद्धि। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में मिड डे मील बनाने वाली तिरासी हजार महिला रसोईया के मानदेय में एक हजार रुपये की वृद्धि पर कैबिनेट ने स्वीकृति प्रदान कर दी है। अभी तक महिला रसोईया को प्रति माह दो हजार रुपये मानदेय मिलता था, अब इन्हें तीन हजार रुपये मानदेय मिलेगा। बता दें, मानदेय की बढ़ी हुई राशि का भुगतान राज्य सरकार अपने खजाने से करेगी। साथ ही मानदेय का भुगतान वर्ष में बारह महीने के लिए होगा। पूर्व से दिए जा रहे दो हजार रुपये मानदेय में चौदह सौ रुपये का वहन राज्य सरकार करती है, जबकि छह सौ रुपये का भुगतान केंद्र से होता है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक में उनचास प्रस्तावों की मंजूरी। Jharkhand की Hemant Soren सरकार ने दुर्गा पूजा से पहले शुक्रवार को हुई कैबिनेट की बैठक में उनचास अहम प्रस्तावों को मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में मंत्रालय भवन में हुई कैबिनेट की बैठक में रांची में नया मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल के साथ साथ राजमहल में गंगा नदी पर फोर लेन पुल के निर्माण की स्वीकृति दी गई है। वहीं बैठक में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत लाभुकों की संख्या बढ़ाकर 25 लाख की गई है। वहीं Jharkhand राज्य युवा आयोग के संचालन के लिए भी प्रक्रिया निर्धारित की गई है। वहीं मंत्रिपरिषद ने केंद्र प्रायोजित योजना के तहत कृषक मित्रों को मिलने वाली राशि को बढ़ाकर प्रति माह दो हजार रुपये कर दिया है। इससे सोलह हजार पाँच सौ बत्तीस कृषक मित्रों को लाभ होगा।
बोकारो चौकीदार की शारीरिक जांच परीक्षा स्थगित। बोकारो जिले में चौकीदार संवर्ग की सीधी नियुक्ति के लिए शारीरिक दक्षता जांच परीक्षा शनिवार को होने वाली थी, लेकिन विगत कई दिनों से हो रही अत्यधिक बारिश के कारण परीक्षा स्थगित कर दी गई है। डीसी विजय जाधव ने इससे संबंधित सूचना जारी की है। शारीरिक परीक्षा के लिए सेक्टर 12 स्थित जय मैदान में दौड़ का आयोजन होना था, लेकिन बारिश के कारण मैदान में दौड़ आयोजित कराने की स्थिति में नहीं है। पुलिस केंद्र ने जिला सामान्य शाखा को पत्र भेजकर इसकी पुष्टि की थी। इसे देखते हुए डीसी ने शारीरिक दक्षता जांच परीक्षा अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दी है। जमशेदपुर में अतिक्रमण हटाने का विरोध, पुलिसकर्मी लौटे। जमशेदपुर के बर्मा माइंस इलाके के कैलाश नगर में शुक्रवार को मकान और दुकानें तोड़ने गई टीम को भारी विरोध के बाद खाली हाथ लौटना पड़ा है। अतिक्रमण हटाने आने वाली टीम को रोकने के लिए लोगों की भारी भीड़ सुबह से ही लाल बाबा फाउंड्री के पास ट्यूब डिवीजन गोल चक्कर पर जाम हो गई थी। इस दौरान वहां भारी संख्या में मौजूद स्थानीय लोगों और व्यवसायियों ने वज्रवाहन, मजिस्ट्रेट और पुलिसकर्मियों को रोक दिया। वे मांग कर रहे थे कि उन्हें हाई कोर्ट जाने और वहां से राहत पाने के लिए मौका दिया जाए। लोगों का ये भारी विरोध उस वक्त देखने को मिला जब कोर्ट के फैसले के बाद प्रशासन की टीम टाटा स्टील के 70 एकड़ जमीन पर से अतिक्रमण हटाने गई थी। Jharkhand चुनाव बाद भी मैया सम्मान योजना नहीं होगी बंद। Jharkhand में चुनावी सुगबुगाहट के बीच Jharkhand में एक सवाल सामने आया है कि क्या Hemant Soren सरकार के मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना सिर्फ एक चुनावी स्टंट है और चुनावों के बाद इसे बंद कर दिया जाएगा। इस मामले पर मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी और जेएमएम विधायक कल्पना सोरेन ने सब कुछ साफ कर दिया है। बता दें, शुक्रवार को कल्पना सोरेन ने मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना यात्रा के लिए पूर्वी सिंहभूम जिला में थी। यहाँ विपक्षी पार्टियों को खासकर भारतीय जनता पार्टी पर उन्होंने तीखा प्रहार किया है। उन्होंने कहा कि भाजपा मुख्यमंत्री मैया योजना के भविष्य को लेकर भ्रम फैला रही है, वो सही नहीं है। कल्पना ने कहा है कि मैया सम्मान योजना चुनाव के बाद भी बिना रोक टोक के चलती रहेगी। बता दें, पूर्वी सिंहभूम की यात्रा के दौरान जेएमएम नेता कल्पना सोरेन ने कहा है कि Jharkhand बनने के बाद से पहली बार ऐसा हुआ है जब मुख्यमंत्री Hemant Soren ने 18 से 50 साल की महिलाओं के लिए यह योजना शुरू की है। Jharkhand में भाजपा सरकार जरूरी, बाबूलाल मरांडी। Jharkhand में विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा से पहले भारतीय जनता पार्टी ने कमर कस ली है। वह लगातार Jharkhand की Hemant Soren सरकार पर हमला बोल रही है। परिवर्तन रथ रवाना हो चुका है और परिवर्तन सभाएं भी हो रही है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने शुक्रवार को गुमला जिले के घाघरा से Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल की गठबंधन सरकार और Hemant Soren पर जमकर हमला बोला। Jharkhand के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने Hemant Soren की सरकार को झूठी सरकार करार दिया है और कहा है कि पाँच लाख नौकरियों का वादा किया था, लेकिन बेरोजगारों को आज तक कुछ नहीं मिला। साजिश के तहत आदिवासी आबादी को कम किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि आगामी Jharkhand विधानसभा चुनाव में इस सरकार को सबक मिलेगा।
मरांडी ने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार का सबसे बड़ा उद्योग है घूसखोरी। आज के समय में Jharkhand में अधिकारी बिना पैसे लिए कोई काम नहीं करते। उन्होंने कहा है कि केंद्र जो पैसे राज्य की जनता के कल्याण के लिए भेजती है, उसका पूरा लाभ यहाँ के लोगों को नहीं मिलता। भाजपा पक्का मकान, सोलर पैनल और गैस कनेक्शन देगी शिवराज सिंह। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और Jharkhand में भारतीय जनता पार्टी के विधानसभा चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने कई मुद्दों पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लपेट में लिया है। शिवराज सिंह चौहान ने आरोप लगाया है कि मनरेगा का पैसा दलालों की जेब में गया, कांस्टेबल भर्ती में पंद्रह बच्चों की मौत हो गई, हेमंत सोरेन सरकार ने युवाओं के सपने तोड़े। Jharkhand में विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले ही भाजपा नेता सह केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि मनरेगा का पैसा दलालों की जेब में पहुँचा है, इसकी जाँच करवा कर दोषियों को सजा दिलाएँगे। उन्होंने कहा है कि किसानों के हित में छोटे बाँध का निर्माण करेंगे और उनके खेतों तक पानी पहुंचाएँगे। वहीं उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार का दो हजार रुपये चूल्हा खर्च देने का वादा आज भी अधूरा है। शिवराज सिंह चौहान ने शुक्रवार को लातेहार जिले के महुआ टांड में आयोजित परिवर्तन यात्रा को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand में भाजपा की सरकार बनेगी तो हर गरीब को पक्का मकान मिलेगा, सोलर पैनल और मुफ्त में गैस कनेक्शन भी दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि लाडली लक्ष्मी योजना से बेटियों को सशक्त भी बनाया जाएगा। सीजीएल परीक्षा गड़बड़ी को लेकर तीन सदस्यीय कमेटी गठित। Jharkhand स्टेट सर्विस कमीशन की ओर से आयोजित कॉमन ग्रेजुएट लेवल एग्जाम में कथित गड़बड़ी की जाँच के लिए जेएसएससी ने एक कमेटी का गठन कर दिया है। जेएसएससी ने शुक्रवार को आदेश जारी किया है। जेएसएससी के इस आदेश में कहा गया है कि सुधीर कुमार गुप्ता की अध्यक्षता में बनी तीन सदस्यीय कमेटी परीक्षा में हुई कथित गड़बड़ी की शिकायतों की जाँच करेगी। कमेटी की अध्यक्षता सुधीर कुमार गुप्ता करेंगे। कमेटी में दो सदस्य बनाए गए हैं। आयोग के संयुक्त सचिव मधुमिता कुमारी और उप सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार लाल को कमेटी का सदस्य बनाया गया है। पेपर लीक पर अमर बाउरी ने सरकार पर लगाया गंभीर आरोप। JSSC CGL पेपर लीक के आरोपों के बीच अब नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने इस परीक्षा पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने हेमंत सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि सरकार राज्य के युवाओं के साथ खिलवाड़ कर रही है। सीजीएल परीक्षा में बड़े बड़े दावे किए गए, लेकिन इसके बावजूद सरकार ने नौकरी बेचने का काम किया। अमर बाउरी ने कहा है कि परीक्षा के नाम पर पूरे राज्य में इंटरनेट बंद कर दिया गया। सरकार ने रात के दो बजे से इसलिए इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया ताकि ये लोग रात में ही प्रश्न बांट सके। इंटरनेट बंद करने का तर्क यह दिया गया है कि असम सरकार ने भी परीक्षा में इंटरनेट बंद कर दिया, लेकिन सच्चाई यह है कि असम में काफ़ी पहले ही सूचना दे दी गई थी। वहीं बाउरी ने कहा है कि 2019, 22 और 24 की परीक्षा के कई सारे प्रश्न को दोहराया गया। छात्रों को परीक्षा से पहले ही उत्तर छात्रों के हाथ में आ गए थे। भाजपा ने इस गड़बड़ी को प्रमुखता से उठाया है। छात्रों ने जेएसएससी के सामने सारे पुख्ता सबूत पेश किया है।
बोकारो में हाथी का आतंक, गांव के आसपास घूम रहे हाथी। बोकारो जिले के गोमिया प्रखंड अंतर्गत फचमो पंचायत में एक जंगली हाथी के आतंक से ग्रामीण परेशान है। यह हाथी अपने झुंड से बिछड़ गया है और गांव के आसपास के जंगल में घूम रहा है। बता दें, जंगली हाथी के पैर में जख्म होने के कारण वह दौड़ नहीं पा रहा। वहीं ग्रामीण जंगली हाथी को देखकर उसे भगाने के लिए हाथ में मसाल और लाठी लेकर भगा रहे हैं। ग्रामीण और वन विभाग के कर्मी हाथी को जंगल में सुरक्षित रखने के लिए बहुत पापड़ बेल रहे हैं। वहीं घायल हाथी का इलाज करने के लिए रिलायंस फाउंडेशन सामने आया है। रिलायंस फाउंडेशन गुजरात की पशु चिकित्सकों की टीम क्षेत्र का दौरा कर रही है और चिकित्सक यह प्रयास कर रहे हैं कि जंगली हाथी जंगल की ओर जाए तो इसका इलाज कर पाए। दुर्गा पूजा से पहले राशन डीलरों के कमीशन में 50 प्रतिशत की वृद्धि। नवरात्र से पहले Jharkhand की Hemant Soren सरकार ने पीडीएस डीलर को बड़ी सौगात दी है। सरकार ने Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना को संशोधित कर दिया है। शुक्रवार को राजधानी रांची के धुरवा स्थित मंत्रालय भवन में Hemant Soren की अध्यक्षता में हुई बैठक में योजना को संशोधित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में हुई Jharkhand कैबिनेट की बैठक में मुफ्त खाद्यान्न योजना के लाभुकों की संख्या 20 लाख से बढ़ाकर 25 लाख करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। साथ ही राशन वितरण करने वाले डीलर के कमीशन में 50 फीसदी की वृद्धि करने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी गई। राशन डीलरों को पहले प्रति क्विंटल सौ रुपये कमीशन मिलता था, अब उन्हें प्रति क्विंटल एक सौ पचास रुपये मिलेंगे। वहीं Hemant Soren की सरकार ने जन वितरण प्रणाली से जुड़े एक प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इसमें कहा गया कि Jharkhand के अनुज्ञप्तिधारी की 60 साल के बाद अगर मौत होती है तो भी उनके आश्रित एक साल के भीतर ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो उन्हें अनुकंपा के आधार पर डीलरशिप दी जाएगी। देवघर पुलिस ने पाँच साइबर अपराधियों को दबोचा। देवघर पुलिस ने गुप्त सूचना पर छापेमारी करते हुए पाँच साइबर अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए अपराधियों के पास से पुलिस ने नौ मोबाइल और दस सिम कार्ड जब्त किया है। एसपी अजीत पीटर डुगडुग को मिली गुप्त सूचना के आधार पर साइबर थाना सहित करौ और पथरौल थाना पुलिस ने सारठ के जमुआ जंगल में छापेमारी कर पाँच साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। ये सभी जिले के विभिन्न थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। Credit card bank customer care अधिकारी बन भोले भाले लोगों से ठगी करते थे। Jharkhand कांग्रेस चुनाव अभियान समिति की बैठक संपन्न। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस चुनाव अभियान समिति की बैठक कांग्रेस भवन रांची में समिति के अध्यक्ष पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। बैठक में प्रमुख रूप से प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो कमलेश उपस्थित रहे। बैठक में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने कहा है कि इस अभियान के माध्यम से हमें राज्य के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना है ताकि हम उनके आर्थिक सामाजिक विकास हेतु लक्ष्य निर्धारित कर सके। हमें अपने विकास के एजेंडे और भावी कार्यक्रमों को हर व्यक्ति तक पहुंचाना होगा ताकि Jharkhand के विकास में उनकी सहभागिता स्पष्ट रूप से हो सके।
विधानसभा चुनाव को लेकर डीजीपी ने कहा, Jharkhand पुलिस तैयार। Jharkhand पुलिस चुनाव आयोग की टीम के दौरे के बाद आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर इसकी तैयारी में लग गई है। Jharkhand के डीजीपी ने कहा है कि अगर कल चुनाव की घोषणा हो जाए तो भी Jharkhand पुलिस चुनाव करवाने को लेकर तैयार है। Jharkhand के डीजीपी अनुराग गुप्ता ने बताया कि चुनाव आयोग के साथ बैठक में Jharkhand पुलिस की ओर से चुनाव को लेकर की गई तैयारियों का पूरा विवरण पेश किया गया है। Jharkhand पुलिस पूरी तरह से आगामी चुनाव की तैयारी में जुट गई है। उन्हें बस इसका इंतजार है कि विधानसभा चुनाव कितने चरण में संपन्न होगा। अगर चुनाव एक ही चरण में संपन्न होगा तो इसके लिए ज़्यादा फोर्स की आवश्यकता होगी और उसी के अनुसार तैयारी को अमली जामा पहनाया जाएगा। अगर चुनाव दो या तीन चरणों में होंगे तो पुलिस जवानों की संख्या भी कम रहेगी। डीजीपी ने कहा है कि राज्य में करीब बीस हज़ार बूथ हैं, इसमें आठ हज़ार अति संवेदनशील और संवेदनशील हैं, जबकि बारह हज़ार नॉर्मल बूथ हैं। सभी आठ हज़ार अति संवेदनशील और संवेदनशील बूथ पर पैरामिलिट्री को तैनात किया जाएगा, जबकि बारह हज़ार नॉर्मल बूथों पर Jharkhand पुलिस के जवान की तैनाती की जाएगी। हेमंत सरकार को उखाड़ फेंकना है शिवराज सिंह। भाजपा की परिवर्तन यात्रा के दौरान शुक्रवार को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान महुआडांड़ पहुंचे। स्टेडियम मैदान में आयोजित कार्यक्रम में Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली सरकार को उखाड़ कर फेंकना है। Jharkhand में जेएमएम और कांग्रेस की गठबंधन सरकार ने राज्य को तबाह व बर्बाद कर दिया है। साहेबगंज बाढ़ राहत में पशुओं के लिए चारा का वितरण। साहेबगंज में बाढ़ राहत शिविरों में जिला प्रशासन की ओर से पशुओं के लिए बत्तीस सौ सैंतीस किलो चारा का वितरण किया गया। जिला पशुपालन पदाधिकारी हरिशंकर शाह ने बताया है कि शहर के शकुंतला सहायक घाट और बयासी स्थान के निकट लगाए गए शिविर में पशुओं के लिए चारे का वितरण किया गया। बुढ़मा, राजमहल, तालझारी आदि प्रखंडों में भी चारे का वितरण किया जा रहा है। सदर प्रखंड के विभिन्न पंचायत में बाढ़ पीड़ितों के बीच शुक्रवार को भी राहत सामग्री का वितरण किया गया। अंचल अधिकारी संजय शुक्ला ने बताया है कि शुक्रवार को 200 क्विंटल चूड़ा का भी वितरण किया गया। बताया है कि सभी 11 पंचायत के मुखिया से प्रभावित परिवारों की सूची मांगी गई है। Jharkhand युवा सदन 4.0 शुरू। शुक्रवार को Jharkhand सरकार के सचिव आईएएस मुकेश कुमार और सचिव आईएएस जितेंद्र कुमार सिंह ने Jharkhand युवा सदन 4.0 का संयुक्त रूप से उद्घाटन किया है। इस अवसर पर अतिथि मुकेश कुमार के साथ IPS Sanjay Ranjan, supreme court of India के अधिवक्ता ऋषिंद्र विक्रम सिंह और इंडियन स्टार्ट अप एसोसिएशन के अध्यक्ष Ratin Bhadra, chamber of commerce के पूर्व अध्यक्ष किशोर मंत्री मौजूद रहे। बता दें, राज्य के इक्यासी विधानसभा से 120 युवा इस कार्यक्रम में सम्मिलित हुए हैं। इस तीन दिवसीय कार्यक्रम के पार्लियामेंट्री सेक्शन में मानव तस्करी विधेयक बिल पर संसदीय सत्र 28 और 29 सितंबर को आयोजित है।
हेमंत सरकार में आदिवासियों की आबादी घट रही, बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने घाघरा में परिवर्तन सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand में Hemant Soren सरकार ने जो वादा किया था वह पूरा नहीं हुआ है। बिटिया योजना के लिए पचहत्तर हजार देने का हेमंत सरकार ने वादा किया था, लेकिन पचहत्तर रुपया तक नहीं दिया। वहीं पाँच लाख नौकरियाँ देने का भी वादा किया था। हेमंत ने यह भी कहा था कि पाँच लाख नौकरियाँ नहीं दे सकेंगे तो गद्दी छोड़ देंगे, लेकिन बेरोजगारों को नौकरी नहीं मिला। यह झूठी सरकार है। मरांडी ने कहा है कि Jharkhand में घुसपैठ हो रही है, धर्मांतरण चरम पर है, इसे रोकने के लिए भाजपा की सरकार को लाना ही होगा। मरांडी ने कहा है कि हेमंत सरकार बालू लूटने वाली, जंगल और जमीन बेचने वाली सरकार है, इसे बदल कर रहेंगे। Jharkhand दफादार चौकीदार पंचायत का अनशन जारी। Jharkhand राज्य दफादार चौकीदार पंचायत का राजभवन के पास चल रहा बेमियाद आमरण अनशन शुक्रवार को पांचवें दिन भी जारी रहा। आमरण अनशन में राज्य अध्यक्ष कृष्ण दयाल सिंह, बलेश्वर महतो, परमेश्वर पासवान, प्रीतम पासवान, सत्यनारायण सरकार और निर्माई चंद्र रजवार अनशन पर हैं। इनकी हालात नाजुक बनी हुई है। अनशन स्थल पर आयोजित सभा की अध्यक्षता राज्य अध्यक्ष कृष्ण दयाल सिंह ने किया है। सभा में बोलते हुए संगठन के नेताओं ने कहा है कि सेवा विमुक्त चौकीदार, एवजी चौकीदार और अनुकंपा के आधार पर रिक्त बीटों पर राज्य के सभी जिलों में विज्ञापन प्रकाशित कर नियुक्ति प्रक्रिया जारी है। संगठन की ओर से पूर्व से राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren से मांग की जा रही है कि नियुक्ति प्रक्रिया पर तत्काल रोक लगाई जाए। विपक्ष की नहीं चलने वाली कल्पना सोरेन। मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी और गांडे विधायक कल्पना सोरेन ने शुक्रवार को कोल्हान में मैया सम्मान यात्रा शुरुआत जमशेदपुर के कदमा उलियान स्थित शहीद निर्मल महतो की प्रतिमा व समाधि स्थल पर माल्यार्पण व नमन कर दूसरे दिन की यात्रा की शुरुआत की है। कल्पना सोरेन ने कहा है कि अलग Jharkhand राज्य का गठन यूँ ही नहीं हुआ है, बल्कि अलग राज्य को बनाने के लिए कई लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दी है। मैं उन अमर शहीदों को नमन करती हूँ, उनके त्याग बलिदानी को यूँ ही व्यर्थ जाने नहीं दिया जाएगा। उन्होंने अबुआ दिसुम रे अबुआ राज को स्थापित करने का सपना देखा था, लेकिन यहाँ भाजपा उनके सपने को चकनाचूर करने पर तुली हुई है। विपक्ष चाहे जितना जोर लगा ले, यहाँ उनकी यहाँ नहीं चलने वाली। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.